बचोब необходимо six वीचविक जरूने के लिए इन वकेशन में storm तो चली अब हम कुछ नीया बनाना ये करते हैं सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूं कि कोई भी कुछुरूं इसीपी जब हम स्वेशेज़ नहीं करते हैं बनाना होगा जब हम कोई भी चीज मन से बनाते हैं तो बहुत ही अच्छी बन कर तयार होती है और दूसरी बात जो भी चीज हम बनाएं उसे हम कोई भी जो कोई भी अगर खाने वाला है सबसे पहले उसके आखों से खाते हैं तो वो चीज जो भी हम बनाएंगे वो दिखने मे बहुत ही अट्रक्टिव होगी जब अट्रक्टिव होगी तो खाने में उसका मज़ा दो गुना हो जाएगा तो चलिए अब मैं इसे बनाना भी और इसे डेकोरेट करना भी सिखाती हो आपको तो सबसे पहले मैंने ये देखिए गाजर ली है यहाँ पे मैंने जो है अब लिया है और एक मेने शिमला में चली है और एक प्याज लिया है बच्चों सबसे पहले अब हम यह जो हमने गाजर लिया है इसे हम इस तरह इसके पिलर से इस तरह से इसे पिल करके इसकी स्किन को निकाल देंगे इसकी सारे स्किन हमने अच्छे से निकाल देनी है अब हमने इसे पिल कर लिया है इसकी स्किन को अब जो इसके पीछे का जो यह पॉर्शन होता है इसे हम कट कर देंगे और आगे से भी थोड़ा सा पॉर्शन हम कट कर देंगे क्योंकि यह थोड़ा खराब होता है इसे खाने में यूज नहीं करते हम तो इसलिए हम इसे थ्रू कर देते हैं अब हमने अपने सारी वेज़े टेबल को पिल कर लिया है अब हम इसे एक अच्छी तरह से दो से तीन बार वोश करेंगे अब हमने सारी वेज़े टेबल अच्छी तरह से वोश कर लिया है शिमला मिर्च का मैंने एक ही पोरिशन लिया है बिल्कुल थोड़ा सा ही क्योंकि हमें इसकी इतनी ही नीड़ थी अब मैंने यह इस तरह का ग्रेटर लिया है इसे हम जो हमने जो गाजर है उसे हम इस तरह स आप देख सकते हैं अब हम जो हमने यह खीरा या कुकुम्बर लिया है इसे भी ग्रेट कर लेंगे इन दोनों को हमने ग्रेट कर लिया है अब जो हमने शिमला में इचली है उसे हम बिल्कुल बारीक-बारीक कट कर लेंगे अब हम अनियन को भी बिल्कुल बारीक-बारीक कट कर लेंगे इसे भी हमने प्याज को कट कर लिया अब सबसे जरूरी बात जो हमने यहां पे जो एक उंबर लिया था इसके इंदर पानी होता है सबसे पहले हम इसे अच्छी तरह से नीच वोड़ कर इसका पानी अलग कर देंगे देखिए बिल्कुल अच्छी तरह समने से नीच वोड़ दिया है और यह रेडियो चुका है अब हमने यह कुछ एक स्लाइसिस ब्रेड की लिए है अब हम क्या करेंगे सबसे पहले एक एक ब्रेड लेके और हम इसकी जो साइड की जो एजिस हैं इन्हें हम कट कर देंगे चारो साइड की हमने एजिस को कट कर देना है क्योंकि यह थोड़ा सा हार्ड पोर्शन उपता है और इसे हमने वीस नहीं करना है इससे भी बहुत सब कुछ बन जाता है अब इस रॉलिंग बॉर्ड की उपर जो हमने ब्रेड रखा है इसे हम बेलन की हल्प से इस तरह से जो है बेल लेंगे और यह हमारा एक ब्रेड त्यार हो गया है इसी तरह से हम बाकी के सारे भी रोल कर लेंगे अब हमने इसे और भी अट्रक्टिव बनाने के लिए मैंने आग कुछ एक सब्जा के बीज ली है उसे मैंने रॉलिंग बॉर्ड के उपर अच्छी तरह से फैला दिया है यह देखिए अब हम इसे वापिस बेलन से अच्छी तरह से बेल लेंगे और अब देखिए यह और भी अट्रक्टिव हो गया ना तो इसे तरह से हम बाकी के भी तयार कर लेंगे अब एक बाउल लिया है मैंने इसके अंदर टू टेबल स्पून मैंने यहां पर जो मिक्स हब म्यूनीज है वो ली है आप चाहे तो सिंपल म्यूनीज भी ले सकते हैं तो मैं इसे इस बाउल में ट्रांसफर कर दूँगी और अगर आप तपास म्यूनीज भी ना हो तो आप उसकी जगह पर मलाई भी ले सकते हैं और इसके अंदर अब मैं ये एक चमच मैंने टमैटो केचप भी लिया है लेकिन उसे इसके अंदर इंक्लिउड नहीं करूंगी मैं अब जो हमने वैजी टेबल से ली थी थी थोड़े सी हमने जो गाज़त लिया है वो इसके बीच में डाल देंगे कैप्सिकम अनियन कुकुम्बर इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अब हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकोडिंगली और काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे वैसे तो इसके अंदर अगर आप सिंपल मियूनीज लोगे तो इसके अंदर मिक्स अब भी डालनी होंगी लेकिन पहले से ही मैंने मिक्स अब वाली मिय तो इसलिए इसे डालने की बिल्कुल विजरुवत नहीं है अब जो हमने इस लिए थे एक स्लाइस हम लेंगे और इसके उपर हम थोड़ी सी टमैटो केचप लगा देंगे और जो हमने यह मैटीरियल तेयार किया था इसे भी लगा देंगे और सप्रेड़ देंगे कर देंगे इसे स्प्रेड़ करने के बाद अब हम इसे रोल कर देंगे देखिए हमारी रोल हो चुकी है और अब हम इसे नाइव से टू पीसे में कट कर देंगे यह हमारी टू पीसिस में कट हो चुकी है और इसे ओ डेकोरेट करने के लिए मैंने यह तूद बिक ली है और एक मैने यहाँ पर स्ट्रोबेरी चेरी ली है श्री और इसे हम इस तरह से लगा देंगे इसके पीछ में और इसके पीछ में इस तरह से सेट कर देंगे तो देखिए यह एक तो हमारा portion तेयार हुआ है हमने इसे एक plate में transfer कर दिया है और पीछे ही मैंने कुछ एक पुदीना अपया धनिये की leaves भी ले सकते हैं कि अभी यह process पूरा नहीं हुआ अब मैंने यह गाजर के दिखिए कुछ एक slices लिया है अब मैंने इसे इसे भी हमने कालते जाएंगे दिखिए कुछ इस तरह का वील तेयार हो जाएगा इसे हम इसे इन लीव्स के उपर रखेंगे ताकि थोड़े और अच्छी लूकिंग दें इस तरह कि हम बाकी के भी चार-पांच बील तेजार कर लेंगे है कि दिखिए अब हमने इसे पहले आखों से ही खाएंगे अभी देखने में कितना एट्रक्टिव है अगर इस से रिलेटिड आपको कोई भी कोश्णिंग करनी हो तो मुझे आप कमेंट बोक्स में पूछ सकते हैं कोश्ण थेंक यू